हम सभी भीषण गर्मी और ये पसीने वाली गर्मी के बाद बारिश का आनंद ले रहे हैं। हम वास्तव में बारिश का आनंद लेते हैं और बालकनी में खड़े होकर बारिश देखना पसंद करते हैं। मानसून के दौरान हम अपनी मम्मियों को पकौड़े, समोसे, वड़ा पाव, मक्का और मैगी बनाने को कहते हैं। मैगी सेहत के लिए अच्छी नहीं है। ISH News ने इस बारे में एक वीडियो जारी किया था। देखने के लिए यहाँ क्लिक करें। आज मैं मकाई के बारे में बात करने जा रही हूँ। ये पोषक तत्वों से भरपूर है। यहाँ इसके शीर्ष पांच स्वास्थ्य लाभ दिए गए हैं। मक्का खाने से पाचन क्रिया बेहतर होती है। ये मल त्याग को सुचारू बनाने में मदद करता है, जिससे कब्ज से बचाव होता है। हम सभी बड़े होने पर स्पष्ट दृष्टि, मजबूत दृष्टि चाहते हैं। हम मोतियाबिंद आदि को रोकना चाहते हैं, है ना? मकाई खाने से आंखों की ऐसी समस्याओं से बचाव होता है। अगर आप वजन बढ़ाना चाहते हैं तो मकाई सबसे अच्छी चीज़ है। कई लोगों को कोलेस्ट्रॉल बढ़ने, हाई बीपी, स्ट्रोक आदि के कारण दिल का दौरा पड़ता है। मकाई आपके दिल की रक्षा कर सकता है क्योंकि ये पोषक तत्वों, ओमेगा थ्री और lutein से भरपूर है, जो आपके एलडीएल यानी खराब कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम कर सकता है। ये शुगर के स्तर को नियंत्रित करने और मधुमेह को नियंत्रित करने में भी मदद करता है। अब जब आप स्वास्थ्य लाभ जान गए हैं तो इसे ज़रूर खाइए। लेकिन क्या आप मकाई की रेसिपी जानना चाहते हैं? मैं आपको बताती हूँ। कुछ मकाई खरीदें और इसे चारों ओर समान रूप से भून लें।
एक बाउल में कुछ प्याज, टमाटर और हरा धनिया बारीक काट ले। लाल मिर्च पाउडर वैकल्पिक है। नमक, चाट मसाला और कुछ स्वादिष्ट चीज़ डालें। मुझे यकीन है कि आप सभी को ये पसंद आएगा। अगर पसंद ना आए तो इसे ना डालें। फिर अंत में सभी मकई के दानों को काट ले और सलाद में मिला ले। अब ये तैयार है और आप स्वादिष्ट सलाद का आनंद ले सकते हैं। ये बारिश के लिए उत्तम है और स्वास्थ्यवर्धक भी है, तो इसे ज़रूर आजमाइए।